हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का UNIT 4 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे फारसी साम्राज्य का। फारसी साम्राज्य का पार्ट वन हम पहले ही पढ़ चुके हैं। आज की इस वीडियो के अंदर में हम पार्ट टू पढ़ने वाले हैं। पार्ट वन का अगर मैं इंट्रोडक्शन थोड़ा सा दूँ आपको, तो पार्ट वन में हमने पढ़ा कि फारसी साम्राज्य की स्थापना किस प्रकार से हुई, मेदियाइयों को हराने के बाद अकामेदियाई साम्राज्य की नींव किस प्रकार से डाली गई, और जो अकामेदियाई साम्राज्य था किस प्रकार से विश्व का सबसे बड़ा साम्राज्य बना, जिसके अंदर में पश्चिम एशिया, अनातोलिया, मिस्र का जो क्षेत्र था उसको मिलाकर एक साम्राज्य की नींव डाली गई, और जिसके बाद उस साम्राज्य को अकामेदियाई साम्राज्य के नाम से जाना गया। आगे चल के यही साम्राज्य फारसी साम्राज्य के नाम से भी जाना जाता है। इसके अंदर हमने पढ़ा पहले पार्ट में कि इनके जो शासक थे साइरस महान या कैम्बिसिस, वो किस प्रकार से उन्होंने अपने शासन का विस्तार किया, उनके शासनकाल के अंदर में उनकी सीमा का विस्तार किस प्रकार से किया गया, नए क्षेत्रों को किस प्रकार से उनकी सीमा में मिलाया गया। अगर आप साइरस महान की बात करो तो बेबीलोनिया पे कब्जा करने के बाद मेसोपोटामिया, सीरिया, फिलिस्तीन, बेबीलोनिया के क्षेत्र को अकामेदियाई साम्राज्य के अंतर्गत उसको शामिल किया गया, और उनकी मृत्यु के तक ये देखा गया कि हिंदकुश की जो सीमा थी, हिंदकुश की जो पहाड़ी थी, वहाँ तक इनकी सीमा का विस्तार किया गया। साइरस महान की मृत्यु पाँच सौ उनतीस ईसा पूर्व के अंदर में होती है, जिसके पश्चात इनका जो पुत्र होता है कैम्बिसिस, उसको शासक बनाया जाता है। कैम्बिसिस के शासक के शासनकाल के अंदर में विद्रोह देखने के लिए मिलता है, कई तरह के विद्रोह देखे जाते हैं। इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या रहता है कि कैम्बिसिस की जो नीति रहती है वो बहुत ज़्यादा विस्तारवादी रहती है और यूनान की तरफ वो अग्रसर होता है, यूनान को जीतने की कोशिश करता है, जिसके बाद यूनानी साहित्य के अंदर में उसको पागल सन की क्रूर शासक के तौर पर भी दिखाया जाता है। ठीक है, और यहाँ पे जब हम विद्रोह की बात करते हैं, कैम्बिसिस के शासनकाल के अंदर में हुए विद्रोह की जब हम डिस्कस करते हैं, तो यहाँ पे सबसे बड़ा विद्रोह आता है उनके अधिकारियों का विद्रोह, जो हम अकामेदियाई अधिकारी का विद्रोह के तौर पे भी जानते हैं। इन्हीं विद्रोहों के अंदर में सात सरदारों के विद्रोह को भी हम शामिल करते हैं। सात सरदारों का अगर विद्रोह की मैं बात करूं तो सात सरदारों के विद्रोह का जो सबसे प्रमुख नेता था, जिसको हम दायरिस प्रथम के नाम से जानते हैं। देखो, जैसे ही यहाँ पे कैम्बिसिस के शासनकाल में विद्रोह होता है तो पाँच सौ बाईस ईसा पूर्व के अंदर में कैम्बिसिस का जो सत्ता होता है वो तख्ता पलट हो जाता है, और उसके बाद दायरस प्रथम का, दायरिस प्रथम जो है वहाँ पे नया शासक के तौर पर उभरता है पाँच सौ बाईस ईसा पूर्व के अंदर में, और अकामेदियाई साम्राज्य का नया शासक बनता है। अब देखो, अगर मैं दायरिस प्रथम का डिटेल बताऊं तो दायरिस प्रथम किसका पुत्र था, तो हितस्पत का पुत्र था। थोड़ा सा नाम यहाँ पे अलग अलग आते हैं तो आप उसको थोड़ा सा डील कर लीजिएगा, ठीक है। और जो ये जो पूरा पीडीएफ दिख रहे हो आपको, आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, जहाँ से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाला है जो भी अलग वर्ड है उसको समझने में, ठीक है। तो आगे मैं बात करूँ तो जो दायरिस प्रथम था वहाँ पे अकामेदियाई साम्राज्य का सबसे महत्वपूर्ण शासक माना गया। इसका रीज़न ये है कि इसने अपने शासनकाल के अंदर में साम्राज्य का बहुत ज़्यादा विस्तार किया और इसकी जो नीति थी वो बहुत ज़्यादा सुव्यवस्थित नीति थी, जिसके कारण से साम्राज्य बहुत ज़्यादा विकसित हुआ, बहुत ज़्यादा विस्तार किया, आर्थिक रूप से सक्षम बना, ठीक है। जो इसकी विस्तार करने की नीति, अगर आप, आप आगे पढ़ोगे कि इस प्रकार से इसने भाषा में परिवर्तन किया, प्रमुख भाषा के तौर पर कौन से भाषा का विकास करना चाहिए इसके बारे में डिस्कस किया इसने, सिक्कों का किस प्रकार से निर्माण किया, सिक्कों का प्रचलन किस प्रकार से उसने अपने राज्य के अंदर में बढ़ाया, ठीक है, आर्थिक नीति या फिर राजस्व के जो एकत्रित करने की नीति किस प्रकार से इसने चेंज करी, इसके बारे में यहाँ पे हम पढ़ते हैं। स्पेशली दारियस प्रथम के तो बहुत इंपॉर्टेंट रूल इसने इंप्लीमेंट किए अपने साम्राज्य के अंतर्गत। देखिए इसके अंदर में हम बात करें तो साइरस और कैम्बिसिस के द्वारा जीते गए जो क्षेत्र थे उसको दारियस प्रथम ने आते ही क्या किया, सबसे पहले उसको सुगठित किया, इकट्ठा किया। इकट्ठा करने के बाद सुनियोजित व्यवस्था के आधार पर उस साम्राज्य की नींव डाली और उसको इकट्ठा करके एक पूरे साम्राज्य के अंदर में परिवर्तित किया। देखो साइरस महान ने भी बहुत सारे क्षेत्रों को जीता था अपने शासनकाल के अंदर में। सेम उसका जो पुत्र था कैम्बिसिस, उसने भी अपनी सीमा का बहुत ज़्यादा विस्तार किया था, पर जो पूरे क्षेत्र थे वो कभी भी सुगठित नहीं थे, एक पूरी व्यवस्था के अंदर में नहीं थे। तो दारियस प्रथम के द्वारा सबसे पहले उसको एक व्यवस्था के अंदर में लाया गया, सुनियोजित किया गया, जिसके बाद पूरा एक स्थिर साम्राज्य के तौर पे उसको बढ़ाया गया। अब देखो यहाँ पे देखा गया कि कैम्बिसिस के शासनकाल के अंदर में जब उन 522 ईसा पूर्व की हम बात करते हैं तो वहाँ पर उसको विद्रोह का सामना करना पड़ा, जिसका लीडर सबसे प्रथम के तो सबसे ज़्यादा बड़ा लीडर के तौर पर दारियस प्रथम ही वहाँ पर उभर कर आया था सामने, और जिसके बाद 522 में दारियस प्रथम शासक बनता है। तो जैसे ही दारियस प्रथम यहाँ पे शासक के तौर पर 522 ईसा पूर्व में आता है तो सबसे पहले वो क्या करता है, विद्रोह को दबाने की कोशिश करता है और अकामेदीय साम्राज्य का जो पकड़ होता है अपने हाथ में उसको मजबूत करता है, जिसके बाद वो मजबूत शासक के तौर पर वहाँ पे आगे रूल करता है। ठीक है, दारियस प्रथम की मैं बात करूँ तो साम्राज्य का यहाँ पे विस्तारवादी नीति वो जारी रखता है, पूर्व और पश्चिम की ओर वो अभियान करता है, आक्रमण करता है, जिसके बाद उसकी विस्तारवादी नीति की अगर हम बात करें तो उसका जो साम्राज्य होता है पूर्व में हिंद कुश की पहाड़ियों तक पहुंच जाता है। वहीं पर अगर पश्चिम, यहाँ पे पश्चिम की बात करो तो पश्चिम में एजियन सागर के तट हिस्सा तक जो फारसी साम्राज्य था वहाँ पे उसके नियंत्रण में आ जाता है, और फारस की खाड़ी, लाल सागर, पूर्वी मध्य सागर, एग्जियन सागर हो गया, तटीय इलाके जो हो गए उसके फारसी नियंत्रण के अंदर में आता है और वहाँ पे उनके नियंत्रण मजबूत हो जाते हैं, ये भी देखने के लिए मिल जाता है। साथ साथ में जो सपाटा के सहित जो सपाटा और यूनानी जो क्षेत्र थे उस पर भी अधीनता स्वीकार करने के लिए उनको उनको अपने कब्जे में लाने के लिए एक पत्र लिखता है कि आप हमारे रेगुलेट को स्वीकार कीजिए, अधीनता आ जाओ, हमारे अधीनता को स्वीकार कीजिए, ठीक है, जिसके बाद हम आपको कुछ नहीं करेंगे। इस तरह का एक रेगुलेटर पत्र भेजता है उनको, रेगुलेशन पत्र, ठीक है, जिसके बाद यूनानी जो लोग होते हैं उसको अस्वीकार कर देते हैं, डिक्लाइन कर देते हैं। जिसके बाद दारियस प्रथम क्या करता है, अपनी कूटनीति कूट कूटनीति के सहारे पे, पॉलिटिकल जो थॉट्स होते हैं, जो उसके रूल होते हैं, उसके बेसिस पे, कूटनीति के बेसिस पे संप्रभात वर्ग जो पूरा होता है यूनान के अंदर में उसको अपने पक्ष में मिलाकर, ठीक है, यूनान पे कब्जा करता है और संप्रभात को वहाँ पे प्रांतीय और शासकीय सेना के अंदर में प्रमुख पद दिए जाते हैं। देखो मैंने कल के जो पहला पार्ट में पढ़ा रहा था आपको, तो मैंने पहले पार्ट के अंदर में बताया था जब अंग्रेज भी हमारे भारत के अंदर में आए तो उनके पास सिंपल सा नीति ये था कि कभी भी हम भारतीयों से डायरेक्टली जीत नहीं सकते युद्ध के अंदर में, क्योंकि भारतीयों की सेना बहुत बड़ी थी। ठीक है, जो भी राजा थे उनकी सेना बहुत बड़ी होती थी, उनके सेना में हर तरह से सक्षम लोग हुआ करते थे, जबकि जो अंग्रेज आए थे वो बहुत कम मात्रा में थे। तो उन्होंने सबसे बड़ी नीति क्या अपनाई, फूट डालो शासन करो की नीति अपनाई, जिसके अंदर में जो भी राजा के जो सबसे ज़्यादा करीबी लोग हुआ करते थे, जैसे मंत्री हो गया, सेनापति हो गया, उनको वो खरीद लिया करते थे, उनको अपने साथ मिला लिया करते थे किसी तरीके से, जिसके बाद राजा कमज़ोर पड़ जाता था और उस राजा को हराकर उसके शासन पे कब्जा करते थे। तो सेम यहाँ पे नीति साइरस प्रथम, साइरस महान के द्वारा भी अपनाई गई, कैम्बिसिस के द्वारा भी अपनाई गई और दारियस प्रथम के द्वारा भी यहाँ पे सेम नीति अपनाई जाती है। जब वो यूनान की ओर जाता है तो यूनान को जीतने के लिए सबसे पहले क्या करता है, वो पत्र भेजता है। दारियस प्रथम पत्र भेजता है। कौन सा पत्र भेजता है, तो अधीनता स्वीकार करने का पत्र भेजता है कि भाई आप मुझे अपना राजा मान लो, इस तरह का पत्र भेजा जाता है। पर यूनानी लोग जो होते हैं उसको अस्वीकार कर देते हैं, मानते नहीं है। जिसके बाद क्या करता है, यूनान पे कब्जा करने के लिए जो वहाँ के संप्रभात वर्ग होते हैं, कुलीन वर्ग होते हैं, उनको अपने साथ ले लेता है, उनको अपने साथ मिला लेता है और उनको लालच क्या देता है कि हम आपको प्रांतीय प्रशासन और सेना के अंदर में प्रमुख पद देंगे, जो हमारा राज्य है उसके अंदर में प्रमुख पद देंगे, सेना के अंदर में प्रमुख पद देंगे। जिसके बाद वो मान जाते हैं और यहाँ पे यूनान की हार होती है। यूनान की हार के साथ साथ यहाँ पे क्या देखा जाता है कि दारियस प्रथम की जो मृत्यु होती है चार सौ नब्बे ईसा पूर्व के अंदर में हो जाती है। अब दारियस प्रथम की मृत्यु के बाद इसका पुत्र जेरेक्स वन आता है, जो यहाँ पे अगला शासक बनता है। अब जेरेक्स वन के अंदर में क्या देखा गया कि जेरेक्स वन ने योजनाबद्ध तरीके से यूनान पे फिर से आक्रमण किया। कई सारे इलाके जो यूनान के रह गए तो वहाँ पे फिर से आक्रमण करता है और इस आक्रमण का रिजल्ट ये रहता है कि यूनान जीत जाता है युद्ध को और जेरेक्स वन की हार होती है। इस युद्ध के लिए जेरेक्स बहुत सारी तैयारी भी करता है। किस तरह की तैयारी करता है, तो आपूर्ति स्थलों का निर्माण कराता है। अगर सेना को युद्ध के दौरान कभी किसी चीज़ की जरूरत पड़ी तो वो इन स्थलों से उपलब्ध हो सके तो आपूर्ति स्थलों का निर्माण करवाया जाता है। सड़कों का निर्माण कराया जाता है जिससे एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने में आसानी हो। पुलों का निर्माण कराया जाता है, नए दोस्त बनाए जाते हैं जिसके द्वारा इसके जो पूरी जो बेस हो वो मजबूत हो और युद्ध जीत सके, इसके लिए सारे स्टेप्स उठाए जाते हैं। साथ साथ जेरेक्स ने जो युद्ध किया था ये समुद्र और जमीन दोनों तरीके से आक्रमण करके इसको जीतने की कोशिश करी थी, पर यहाँ पे यूनान की विजय होती है और यूनान जीत जाता है। तो यहाँ पे जेरेक्स प्रथम का शासन अंत होता है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे नॉर्मली अगर मैं बात करूँ इस पूरे चैप्टर के बारे में तो यहाँ पे जो चैप्टर के अंदर में क्वेश्चंस बनते हैं कि दारियस प्रथम के द्वारा क्या स्टेप्स उठाए गया, किस प्रकार से विकास किया गया, फारसी साम्राज्य की नींव किस प्रकार से डाली गई, फारसी साम्राज्य का विस्तार किस प्रकार से हुआ, फारसी साम्राज्य की विस्तार विधि नीति क्या थी, साइरस प्रथम, साइरस महान या साइरस प्रथम जो बोलते हैं, साइरस महान के द्वारा क्या स्टेप्स लिए गए। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चंस बनकर आते हैं। साथ साथ में यहाँ पे आप देखोगे तो फारसी साम्राज्य के बारे में डिटेल में क्वेश्चन बनता है कि फारसी साम्राज्य को समझाइए। तो ये जो पूरा आगे हम पढ़ने वाले हैं ये आप बताते चले जाओगे।
साथ साथ में दोस्तों यहाँ पे इस, इस, जो स्टेप्स हैं सत्रप है उसके बारे में क्वेश्चन आता है, सत्रपियों की व्यवस्था के बारे में क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो ये भी हम आगे पढ़ने वाले हैं। चलिए अभी पहले पढ़ते हैं यहाँ पे फारसी साम्राज्य को। फारसी साम्राज्य के अगर मैं बारे में बात करूँ तो फारसी साम्राज्य दारियस प्रथम के समय में फारसी साम्राज्य उस समय का विश्व का सबसे बड़ा राज्य के तौर पर उभरा। इसने क्या किया, एशिया माइनर के जो क्षेत्र थे, अर्मेनिया, फिलिस्तीन, सीरिया, मेसोपोटामिया, मिस्र, फारसी, अरबिया, अरबिया का उत्तरी हिस्सा, अफगानिस्तान, तुर्किस्तान, अजरबैजान, ठीक है, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, मकदून तथा सिंध की जो घाटी थे उसके प्रमुख छोटे छोटे कई सारे हिस्से जो थे उसने अकामेदियाई साम्राज्य के अंदर में शामिल किया और वही साम्राज्य आगे चल के फारसी साम्राज्य के तौर पे जाना गया। और जितना बड़ा इसने क्षेत्र अपने उस समय पे कब्जा किया था, जो अपने साम्राज्य के अंदर में मिलाया था दारियस प्रथम ने, वो विश्व का सबसे बड़ा साम्राज्य के तौर पर उभरा। दारियस प्रथम के द्वारा उठाए गए जो प्रमुख कदम थे, अगर हम उसके बारे में चर्चा करें, उसका बात करें, तो सबसे बड़ा क्या था कि साम्राज्य का पुनर्गठन करना। जो साम्राज्य पूरी तरह से बिखरा हुआ था, जैसे मान लो साइरस महान ने जो राज्य जीते वो ऐसे बिखरे हुए थे, प्रॉपर नहीं था कि हाँ ये राज्य इसके अंदर में आता है, ऐसा कुछ नहीं था। सेम वहाँ पे कैम्बेसिस के द्वारा भी जो क्षेत्र जीते गए वो भी इसी तरीके से बिखरा हुआ था। और दारियस प्रथम के आने के बाद सबसे पहले क्या किया गया, साम्राज्य का पुनर्गठन किया गया। पुनर्गठन करने के साथ साथ में जो क्षेत्र दूर थे उन्हें राजनीतिक इकाई के रूप में गठित किया गया। अगर कोई क्षेत्र बहुत ज़्यादा दूर है तो उसको राजनीतिक इकाई के तौर पे गठित किया गया, जिसके बाद ये हो सके कि हाँ ये क्षेत्र भी इसी का पार्ट है और उसको अपने नियंत्रण में रख सके, इस तरह के कदम उठाए गए। साथ साथ में नजराना वसूलने के लिए एक नियमित व्यवस्था बनाई गई, ठीक है भाई, जो टैक्स वसूला जा सके, नजराना वसूला जा सके, उसके लिए एक व्यवस्था पे कार्य किया गया, उसको व्यवस्था बनाया गया। राज्य को केंद्रीकृत प्रशासनिक ढांचे के अंतर्गत विशाल सेना के रख रखाव को आसान हो सके, इसके लिए कार्य किया गया, ठीक है। जितने भी वहां पर राज्य बने, जो भी क्षेत्र बना, उसको केंद्रीकृत ढांचे के अंदर में लाया गया। केंद्रीकृत ढांचा क्या होता है, मतलब सेंट्रलाइज किया गया कि जो भी चीज होगा वो सेंटर से कमान किया जाएगा, राजा के थ्रू कमान किया जाएगा, उसी के अंदर में वो सारी चीजें चलेंगी, इसकी व्यवस्था की गई। प्रशासनिक ढांचा और विशाल सेना के रखरखाव के लिए नए तरह के जो व्यवस्था था उसका निर्माण किया गया। दारियस प्रथम ने एक शक्तिशाली समृद्ध राजतांत्रिक, ठीक है, राजतंत्रीय राज्य की प्रणाली का यहाँ पे विकास किया और फारसी साम्राज्य की नींव डाली और साम्राज्य एक पूरी फारसी साम्राज्य मतलब परिवर्तित साम्राज्य के तौर पे परिवर्तित किया, इसका यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप दारियस प्रथम के द्वारा उस समय के क्षेत्रों को अगर बात करो तो ये पूरा क्षेत्र यहाँ पे देख रहे हो, ये पूरा क्षेत्र यहाँ पे फारसी साम्राज्य के तौर पे जाना गया। ये हमारा प्यारा भारत जो इस तरह से दिख रहा है, ये हमारा प्यारा भारत, ये बगल वाला क्षेत्र हमारा पाकिस्तान का, ऊपर वाले यहाँ पे अफगानिस्तान इधर आ जाता है, ठीक है। ये अगर आज के करंट सिचुएशन के अंदर मैं बात करूँ तो ये पूरा क्षेत्र ईरान आ गया आपका इधर, उस समय के जो पर्शियन एम्पायर था उसके अंदर में आ जाता है, ठीक है। यहाँ पे ईरान आ गया, ये आपका पाकिस्तान आ गया, इधर इधर अफगानिस्तान आ गया, इधर तुर्किस्तान आ गया, इधर इराक आ गया, इधर तुर्की आ गया, ठीक है, ईरान इराक सारा ये सारा ये पूरा जो क्षेत्र था ये पर्शियन एम्पायर के तौर पे जाना गया उस टाइम पीरियड के अंदर में, जिसके कारण से आपको समझ में आए, क्लियर हो कि पहले किस प्रकार से था, ठीक है। तो उसके लिए भी मैंने मैप लगा रखा है और अभी किस प्रकार से है, अभी करंट सिचुएशन में कौन कौन से राज्य आते हैं उसके लिए भी मैंने प्रॉपर आपको मैप दे रखा है जिससे आपको समझ में आए। अब देखो यहाँ पे एक सबसे बड़ा क्वेश्चन ये भी आता है, कई बार देखा गया है, पूछा जाता है सत्रपियों की व्यवस्था क्या थी, स्ट्रेप्स क्या होते हैं, सत्रप क्या होता है, सत्रपियों की व्यवस्था क्या होती है, ये क्वेश्चन बनकर आता है। देखो फारसी साम्राज्य के अंदर में, जैसे भारत के अंदर में टोटल कितने राज्य हैं, ठीक है, राज्य में बटा हुआ है ना भारत, पूरा भारत तो है नहीं कि इंडिया एक बोला जाता है, राज्य में बटा हुआ है, जिसके अंदर में Delhi, पंजाब, हरियाणा, मुंबई, पंजाब, ये सारे हो गए राज्य हो गए अपने, ठीक है। तो उसी तरीके से जो फारसी साम्राज्य था उसको विभिन्न राज्य के अंदर में विभाजित किया गया, जिसको हम यहाँ पे राज्य बोलते हैं, वहाँ पे उसको सत्रप बोला गया, स्टेप्स बोला गया, स्टेप्स के तौर पे उसको जाना गया, ठीक है। एक तरह से ये नई व्यवस्था थी, नई प्रथा थी, ठीक है। मतलब ये नई, ऐसा तो नहीं था कि कोई नई प्रथा है, मतलब फिर भी जो मेदियाई लोग थे वो पहले से चलती आ रही थी, पर जब आप देखोगे साइरस महान या फिर कैम्बिसिस के द्वारा इसको अपनाया नहीं गया, पर दायरस प्रथम जब आता है तो इस व्यवस्था को अपनाता है और स्टेप्स का निर्माण करता है। स्टेप्स का निर्माण करने के पीछे सबसे बड़ा रीज़न क्या था कि अब इनकी जो साम्राज्य थे इतना बड़ा था, ठीक है। अब इसके अंदर में राजा यहाँ पर बैठता है, इस कोने में बैठता है, और इस कोने में क्या हो रहा है या इस कोने में क्या हो रहा है राजा को पता नहीं था, जिसके कारण से क्या किया राजा ने कि छोटे छोटे टुकड़ों में बांट दिया कि भैया चलो ये वाला टुकड़ा ये वाला बंदा संभालेगा, ये वाला टुकड़ा ये वाला बंदा संभालेगा, ये वाला टुकड़ा ये बंदा, ऐसे करके बांट दिया, जिससे क्या हुआ काम बट गया और सारे बंदे किसके प्रति उत्तरदायी थे, राजा के प्रति उत्तरदायी थे। सारे किसको आंसर बोलते, राजा को आंसर देते थे, जिसके कारण से इसका साम्राज्य बहुत ज़्यादा विकसित हुआ। कोई भी कर वसूल करना है, टैक्स वसूल करना है, किसी तरह का रूल इंप्लीमेंट करना है, तो राजा ने यहाँ से रूल बनाया और इन सब द्वारा, इनके द्वारा इंप्लीमेंट किया जाता था, जिसके कारण से पूरे साम्राज्य को संभालना आसान होता चला जाता है, ठीक है। ये प्रशासनिक इकाई केवल जीते गए क्षेत्रों में ही स्थापित की जाती थी, जो पहले से क्षेत्र थे उनके ऊपर स्थापित नहीं किया जाता था, जो नए क्षेत्र बनते थे उनके अंदर में इसको इंप्लीमेंट किया जाता था। दारिस प्रथम ने इन सत्रपियों को प्रशासन के आधारभूत इकाई के रूप में स्थापित किया, ठीक है, जो प्रशासन को जहां से लीड किया जा सके उसके आधारभूत इकाई के तौर पर इसको निर्माण किया गया। इन सत्रपियों का जो नाम है वहाँ पे जो वहाँ के जो निवासी थे उनके समूहों के नाम पर रखा गया, ठीक है। इनकी प्रशासन जो थी अर्ध स्वायत्ता राजा के अंतर्गत आती थी, मतलब वो आधा राजा के समान, ठीक है। जो भी यहाँ पे जिसको भी अंडर दिया गया कि ये राज्य आप संभालोगे, वो एक तरह से आधा राजा माना जाता था, जिसके अंदर में कई सारे डिसीजन लेने की पावर होती थी, वो डिसीजन ले सकता था, अपना खुद का सेना रख सकता था, टैक्स वसूल कर सकता था, तो इस तरह का आधा राजा जैसा उसको सम्मान दिया जाता था।
फिर भी जो वहाँ के जो पद होते थे, उच्च पद पदाधिकारी होते थे, वो राजा द्वारा नियुक्त किए जाते थे, परंतु राजा अपने सैनिक असैनिक अधिकारियों द्वारा इन पर सत्रपियों पर निगाह भी रखता था। राजा ये भी कोशिश करता था कि जिनको भी हमने अपॉइंट किया है कि उस क्षेत्र का देखभाल करे, उस क्षेत्र के ऊपर में निगरानी करे, उस क्षेत्र का राजा के तौर पे काम करे, तो उसकी देखभाल के लिए भी, उसके ऊपर नज़र रखने के लिए भी सैनिक और असैनिक दोनों जैसी व्यवस्था, जासूसी जैसे कार्य भी करवाया जाता था। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये रहता था कि वो राजा के नियंत्रण में रहे, अगर राजा को कभी पता चले कि वो बगावत करने वाला है तो राजा उस पर एक्शन ले सके, इसका सबसे बड़ा रीज़न देखा जाता है। उन पर नियंत्रण बनाए रखने के लिए राजा इस तरह का कार्य करता था। सत्रपियों को यह निर्देश दिया जाता था कि वो केंद्रीय सम्राट के संपर्क में रहें, जो भी राजा है उसके अटैच में रहें, जो भी बातचीत है उसको बताते रहें, उससे पत्र व्यवहार करते रहें। पत्र व्यवहार मतलब क्या कि कम्युनिकेशन चलता रहना चाहिए, जो भी आपके पास प्रॉब्लम है, सॉल्यूशन है, वो आप राजा को बताते रहो, आपस में बातचीत चलती चलती रहनी चाहिए, इसके बारे में भी यहाँ पे फोकस किया गया। इन पर नियंत्रण रखने के लिए श्रोता नामक अधिकारियों की नियुक्ति की जाती थी। एक श्रोता नामक अधिकारी की नियुक्ति की जाती थी जो इस पर नियंत्रण रखता था कि हाँ ये बंदा इस तरह का है, और नियंत्रण अधिकारी के तौर पर उसको जाना जाता था। जो राज्य के कान की तरह होते थे वो देखभाल करते थे कि क्या राज्य के अंदर में घटित हो रहा है, और वो राजा को डायरेक्ट रिपोर्ट करते थे। वो प्रांतों के अंदर में खबर केंद्रों को भेजा करते थे, ठीक है, जो भी प्रांत के अंदर में जो भी इंसिडेंट हो रहे हैं, जो भी घटनाएं घट रही हैं, ठीक है, उसके जो भी न्यूज़ होते थे वो डायरेक्ट राजा को यहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाता था। इन सत्रपियों की व्यवस्था के अंदर में कानून व्यवस्था बनाए रखते थे, ठीक है, किस तरह से कानून व्यवस्था बनेगा, क्या चीज़ें हैं, क्या चलना चाहिए, क्या नहीं चलना चाहिए, कानून व्यवस्था कैसे बनाए रख सकते हैं, उसके भी यहाँ पे खास ध्यान रखा जाता था। राजा अपने प्रमुख प्रशासनिक केंद्रों में एक स्थान से दूसरे स्थान को बदलता रहता था। अब देखो, कई मान लो जैसे भारत के अंदर में टोटल उनतीस स्टेट है, फॉर एग्जांपल उनतीस स्टेट है, तो उनतीस स्टेट के अंदर में Delhi आज अपना हेडक्वार्टर राजधानी के तौर पे है, और अब Delhi है, आज से पिछहत्तर साल पहले भी Delhi था, आज से पिछहत्तर साल बाद भी Delhi ही रहेगा, ये मान के चलते हैं। पर यहाँ पे क्या किया गया दारियस प्रथम के द्वारा कि एक साल के लिए ये वाला है तो यहाँ पे सारा राज्य का सारा कामकाज यहाँ पर है, ठीक है, जिसके कारण से ये वाला जो क्षेत्र है अपने आप को इंपॉर्टेंट समझ रहा है कि हाँ मेरे यहाँ पे राजा रहता है। पर अगले साल में फिर क्या हुआ, राजा इधर आ गया, फिर इधर आ गया, तो मतलब क्या है अलग अलग जगह पे बदलता रहता था, जिससे पूरे क्षेत्र में कब्जा करा मतलब बना रहे, ठीक है, नियंत्रण इसके राजा के अंदर में स्थापित रहे, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए इस तरह के कदम उठाए गए थे, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं आर्थिक गतिविधियों के बारे में बात करूँ, ठीक है, फारसी साम्राज्य के अंदर में किस प्रकार की आर्थिक गतिविधियाँ थी, आर्थिक रूप से किस प्रकार से सक्षम थे वो, तो यहाँ पे दारियस प्रथम ने, दारियस प्रथम को ये श्रेय जाता है कि अकामेदियाई जो साम्राज्य थे उसको एकीकृत सिक्का व्यवस्था के अंतर्गत सिक्का व्यवस्था की शुरुआत करता है। एकीकृत सिक्का व्यवस्था क्या होता है कि मतलब पूरे साम्राज्य के अंदर में, इतना बड़ा साम्राज्य था, सबके अंदर में एक प्रकार का सिक्का चलाया जा सके इसकी व्यवस्था की जाती है। मान मानवीकृत माप तोल की व्यवस्था को लाया जाता है, एक नई लिपि का विकास किया जाता है और साम्राज्य का एकीकरण का करने का प्रयास किया जाता है, साम्राज्य को एक इकट्ठा करके चलाने का प्रयास किया जाता है। धातु के बने जो सिक्के थे उसको चलाने के लिए अकामेदियाई साम्राज्य की आर्थिक गतिविधियों का, आर्थिक गतिविधियों में परिवर्तन किया जाता है। व्यापार के अंदर में व्यापार विनिमय को बढ़ावा मिलता है, ठीक है। इसके इम्पैक्ट क्या रहता है कि व्यापार जो हो रहे थे विनिमय के आधार पर, जो सामान के बदले में सामान जो विनिमय के बार्टर सिस्टम के आधार पर थे, उसके अंदर में भी यहाँ पे थोड़ा सा परिवर्तन होता है और बढ़ावा मिलता है व्यापार को, आर्थिक लेन देन आसान होता चला जाता है, ठीक है। जो लीदिया पर जो कब्जा करने का फायदा था अकामेदियाई साम्राज्य का, उसको निश्चित रूप से मिला, ये देखने के लिए मिल जाता है, क्योंकि लीदिया नहीं, लीदिया जो था पहला ऐसा जगह था, ठीक है, क्षेत्र था जहां पर सिक्का जारी करने वाला पहला विश्व का क्षेत्र के तौर पे लीदिया को जाना जाता था। और जब फारसी साम्राज्य के द्वारा लीदिया पे कब्जा किया गया तो उसके बाद उसका इम्पैक्ट ये देखने के लिए मिलता है कि हाँ, लीदिया के जो सिक्के थे उसको अपनाया गया फारसी साम्राज्य शासकों के द्वारा। अब देखो, इस सिक्के का ढालना एक कठिन कार्य था, ठीक है। इस सिक्कों पर उस राज्य के मुहर हुआ करते थे, जिससे पता चलता था कौन सा शासक है, किस राजा के द्वारा शासन किया जा रहा है। यह सरकार की सत्ता को व्यक्त करता था कि किसका सरकार है, किसकी सत्ता है, उसको व्यक्त करता था। सिक्के का मूल्य जो था उसके आकार, वजन और शुद्धता के अनुरूप होता था। कितना शुद्ध है, कितना वजन है, कितना आकार है, वो उसके वैल्यू को डिफाइन करता था। और इस राज इसके अंदर में जो अपनी मुहर लगाकर शुद्धता की पुष्टि किया जाता था, जो भी जिसके द्वारा सिक्के बनाए बनाया गया और उस राज्य का मुहर लगाया जाता था, मुहर लगाने के बाद उसकी शुद्धता का प्रमाण होता था कि हाँ ये ओरिजिनल है। जैसे Reserve Bank of India sign करता है ना नोट पे कि हाँ भाई ये इस नोट ऐसा है, ऐसे करके साइन होता है, तो सेम चीज़ यहाँ पे ये देखा गया। चांदी का मानकीकरण मुख्य आधार बनाया गया, चांदी को मानकीकरण का मुख्य आधार बनाया गया। विनिमय के लिए धातु का प्रयोग होता था, धातु का प्रयोग विनिमय के लिए किया जाता था। सिक्का को ढालने के लिए धातु को विनिमय किया जा सकता था, ठीक है। अनातोलिया में सिक्का का जो मानकीकरण का आरंभ हुआ वो चांदी के बजाय सोने से था, ठीक है, जो लीदिया के प्रभाव के कारण माना जाता है, ठीक है। यहाँ पे और आगे हम डिस्कस करें तो यहाँ पे सोने और चांदी के धातुओं के सिक्के जारी किए गए, दोनों और निश्चित विनिमय दर कायम की गई, ठीक है। सोने और चांदी के दोनों जो धातु थे सिक्के पे राज्य की गारंटी देता था, राज्य द्वारा उसको प्रमाणित किया जाता था। सिक्के के ढलाई के जो परिणाम स्वरूप थे व्यापारिक गतिविधियों के अंदर में तेजी आते हुए दिखने के लिए मिलती है। राज्य के लिए एक बड़ा व्यापारिक बाजार और लेन देन आसान होता चला गया, ये भी हमें देखने के लिए मिल जाता है। वस्तु विनिमय में मुद्रा व्यवस्था कायम होती चली गई, ये भी हमें यहाँ पे समझ में आता है। अब देखो संपर्क भाषा का विकास यहाँ पे, ये तो सिक्का का हमें समझ में आता है कि दायरस प्रथम के द्वारा क्या कदम उठाए गए, किस प्रकार से सिक्का का निर्माण किया गया, किस प्रकार से लीदिया के क्षेत्र से सिक्का को अपनाया गया, सोने चांदी का उपयोग किस प्रकार से किया गया, वस्तु का मूल्य का निर्धारण किस प्रकार से किया गया, सिक्के की वैल्यू कितनी होनी चाहिए वो किस प्रकार से डिफाइन किया जाएगा, ठीक है, राज्य किस राज्य के अंतर्गत में कौन सा सिक्का जारी किया गया, किस राज्य की मुहर लगी होनी चाहिए, ये भी यहाँ पर अपनाया गया। साथ साथ में अब हम यहाँ पर बात करते हैं संपर्क भाषा का। अब देखो कोई भी व्यक्ति अगर किसी क्षेत्र में रह रहा है तो उस क्षेत्र का कोई ना कोई भाषा होगा, पर्टिकुलर एक लैंग्वेज होगा जिसके बेसिस पे बात करेगा।
मैं आपसे बात कर रहा हूँ, कम्युनिकेशन कर रहा हूँ, तो हमारी लैंग्वेज क्या है, हिंदी है, ठीक है। तो उसी तरह से संपर्क भाषा क्या है, और पूरे भारत के अंदर में ऑफिशियली तौर पे जाना जाता है कि हिंदी ज़्यादातर क्षेत्रों में बोली जाती है और संपर्क भाषा के तौर पे सरकारी लैंग्वेज के तौर पे भी उपयोग किया जाता है। देखो, संपर्क भाषा विकसित करने के लिए एक नई एक नई एक नीति का विकास करना, ठीक है। अकामेदियाई साम्राज्य एक बहुत बड़ा साम्राज्य था जिसके अंदर में विभिन्न भाषाएं बोली जाते वाले लोग थे। इस राज्य के लिए एक संपर्क भाषा विकसित करने का कार्य दारियस प्रथम ने किया। उसने एक संपर्क भाषा विकसित करने के लिए एक नीति बनाई, ठीक है। इस राज्य की सबसे ज़्यादा ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा अर्मेनियाई थी, ठीक है। यहाँ पे अर्मे जो अरमाइक करके जो भाषा थी इसको सबसे ज़्यादा बोली जाती थी, आरमाइक, आरमाइक, आरमाइक जो भाषा थी वो सबसे ज़्यादा बोली जाती थी। और मूलतः मेसोपोटामिया के कुछ कबीलों के भाषा ये थी, ठीक है। ज़्यादा बड़े कबीले नहीं थे, कुछ जो छोटे छोटे कबीले थे उसके अंदर में ये भाषा बोली जाती थी। असीरियाई जो असीरियाई जो क्षेत्र था, असीरियाई साम्राज्य था, उसके अंदर में भी अरमाइक भाषा का प्रयोग तेजी से हो रहा था। कालांतर में इस भाषा का प्रयोग बेबीलोनिया साम्राज्य के अंदर में भी होने लगा, ठीक है। फारसी साम्राज्य की जो स्थापना था, वो स्थापना के समय में अरमाइक भाषा जो था मेसोपोटामिया, सीरिया, फिलिस्तीन की जनभाषा के तौर पर जानी गई और पश्चिमी व्यापार के रूप में भी इसका उपयोग किया गया। दारियस प्रथम ने, उसके उत्तराधिकारी ने इस भाषा को प्रोत्साहन दिया, ठीक है। दारियस प्रथम के बाद जेरेक्स वन आता है, वो भी इस भाषा को प्रोत्साहन करता है और अर्मेनियाई लिपि का विकास करने के लिए बोलता है, ठीक है। आर्मेनियाई जो आम प्रजा थी, ठीक है, आर्माई अर्मेनियाई, सॉरी यहाँ पे अर्मेनियाई अर्मेनियाई मैं बार बार बोल रहा हूँ, सॉरी इसके लिए, वो उस पूरे भाषा का नाम है आरमाइक, ठीक है। आरमाइक, आरमाइक आम प्रजा की भाषा थी। जो आरमाइक थी किसकी भाषा थी, तो आम प्रजा की भाषा थी जो लोकल लोग वहाँ के बोला करते थे। फारसी अकामेदियाई जो साम्राज्य था संप्रभात लोगों की भाषा थी और इसको सरकारी भाषा के तौर पे भी इसको उपयोग किया गया। मतलब आम जनता से लेकर सरकारी लोग हों, चाहे अकरमिदियाई साम्राज्य के राजा हों, शासक हो, ठीक है, उन या फिर सरकारी कामकाज के अंदर में भी इसी भाषा का उपयोग किया गया। साथ साथ में देखा गया कि पुरानी जो फारसी भाषा था या अभिलेख था वो राज्य संज्ञाएं भी इसी भाषा के अंदर में लिखने का प्रयास किया गया, ठीक है। फारसी साम्राज्य का विस्तार लगातार हो रहा था और उस समय विश्व का सबसे बड़ा राज्य बनता चला गया। इसके साथ साथ में इसके विस्तार के परिणाम स्वरूप विभिन्न क्षेत्रों को इसके अंदर में मिलाया गया, इसका सीमा का विस्तार किया गया। साथ साथ में जिसका परिणाम यह हुआ कि, कि इसके विभिन्न मान्यताओं एवं धार्मिक विश्वासों के अंदर में आस्था रखने वाले लोग भी यहाँ पे रहने लगे। अब देखो, जितने नए क्षेत्र जुड़ते जा रहे थे तो नए भाषा भी थे, हर क्षेत्र का अलग अलग भाषा था, अलग अलग धर्म थे। तो यहाँ पे लास्ट में ये भी देखा जाता है कि जितना बड़ा ये अकामेदियाई साम्राज्य बनता है उसके अंदर में नए नए क्षेत्र मिलकर एक बड़े साम्राज्य का निर्माण करते हैं। कई तरह के धार्मिक और भाषाई आधार पर डिफरेंसेस देखने के लिए मिलता है, ठीक है। पर यहाँ पे जो नीति थी, चाहे दारियस प्रथम की बात करो, साइरस महान की बात करो, चाहे जेरेक्स की बात करो, चाहे कैम्बिसिस की बात करो, उनकी नीति क्या थी, एक संगठित राज्य के तौर पर विकसित करना, एक एक राज्य के तौर पर विकसित करना, एक साम्राज्य के तौर पर विकसित करना, इसकी नीति के तहत वो कार्य कर रहे थे, जिसके अंदर में सबसे जो अच्छी व्यवस्था देखी जाती है उनकी आर्थिक नीति देखी जाती है, स्टेप्स की नीति देखी जाती है, किस तरह से राज्य से राजस्व इकट्ठा किया जा सके उसकी नीति देखी जाती है। तो ये सारे क्वेश्चंस यहाँ पे बनते हैं। नॉर्मली इस चैप्टर के अंदर में जो क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन अगर आप देख के चलो, नीचे से मैं मान के चलूँ तो संपर्क भाषा की रहती है कि किस प्रकार से भाषा को यहाँ पे रखा गया, ठीक है। दूसरा यहाँ पे रह जाता है कि आर्थिक गतिविधियाँ किस प्रकार की थी फारस के अंदर में, ठीक है, व्यापारिक तौर पे किस प्रकार से सक्षम थे, ये भी आ जाता है। स्टेप्स का क्या मतलब होता है, ये कई बार टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन बनता है, या फिर साइरस महान के द्वारा किस प्रकार के कदम उठाए गए, या फिर दारियस प्रथम के द्वारा किस प्रकार के कदम उठाए गए फारसी साम्राज्य के विकास के लिए, पर्शियन एम्पायर के विकास के लिए, इस तरह के क्वेश्चंस यहाँ पे बनकर आते हैं। ये पूरा आपको पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है। आपके लिए उसके लिए करना क्या है, डायरेक्ट जाके टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना है, The E Nub लिख के सर्च कीजिए टेलीग्राम पे, आपको मिल जाएगा। इवन आप मुझे टेलीग्राम व्हाट्सअप पे भी फॉलो कर सकते हो, vishwajeet singh के नाम से मेरी आईडी है, वहाँ पे आपका कोई भी क्वेश्चन है वहाँ पे मैं आपको आंसर देने के लिए रहूँगा। व्हाट्सअप अगर ग्रुप से जुड़ना है तो आप जस्ट कमेंट कीजिए व्हाट्सअप ग्रुप के लिंक के लिए, I will give you link, then you can join it, ठीक है। आप सबसे मेन इंपॉर्टेंट काम क्या करना है, आपको हमारे दोनों चैनल को सब्सक्राइब करना है। आपके एक एक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है, जिससे हम और अच्छी वीडियो बना सकते हैं। आपको पता होगा कि MA History का syllabus अभी चेंज हो चुका है और दिसंबर में आपका एग्जाम होने वाला है, तो बहुत सारे बच्चे जो घबरा रहे हैं कि कैसे करना है, क्या करना है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। धीरे धीरे बस अपना जो syllabus है हमारे साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और अपना syllabus कंप्लीट कीजिए। तो यहाँ पे ये चैप्टर खत्म होता है। अगर पीडीएफ चाहिए टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, व्हाट्सअप ग्रुप में मिल जाएगा, वहाँ से आप ले सकते हैं। और इस पीडीएफ के बेसिस पे आपके जो नोट्स हैं वो भी प्रिपेयर होते चले जाएंगे। तो यहाँ पे हम अपना वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर में अगले चैप्टर के साथ में। तो friends bye bye, take care, all the best.